चार पाई के अंदर जी केसे बनाते हैं आज हम उसके बारें बताएंगे तो आप इस वीडियो को लाज तक देखें तो अगर आप अपनी चार पाई के अंदर जी बनाना चाहते हैं या आपके नाम के अंदर जी अक्सर आ रहा हैं तो आप उसको किस प्रकार से बनाएंगे उ पूरी रसी चलाकर आपको बताएंगे यहां पर पूरा जी बनाकर बताएंगे तो यहां पर यह जो जी है वह बनाकर बताएंगे तो इसके लिए आपको इस वीडियो को इसकिप नहीं करना है तो आप देखिएगा शरुआत से तीन रसी दबाकर पांच रसी उठाएंगे उसके बाद में यहां पे पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे फिर तीन रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे फिर यहां पे पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे यहां पर दो रसी दबाकर पांच रसी उठाएंगे फिर चार रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे यहां पर पांच रसी दबाकर पांच रसी उठाएंगे फिर तीन रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे यहां पर तीन रसी दबाक और इस रसी को हम दूसरी सैड में लेके जाएंगे इस प्रकार से अब इस सैड की जो यह गुंडी है इसको भी हम लगा लेंगे इस तरीके से इसको लगाने के बाद में इसको भी थोड़ा टाइट कर देंगे और यह जो रसी है इसको हम पास में चिपका देंगे इस प्रकार से पास्में चिपकाने के बाद में, अब हम सरुवाज से दो रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे, फिर याँ पर एक रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे, याँ पर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे, फिर एक रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे, फिर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे एक रसी दबाकर पांच रसी उठाएंगे फिर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे यहां पर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे फिर यहां पर तीन रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे और यहां पर भी तीन रसी दबाकर ती और फिर यह जो इस साइट की जो कुंडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से इसको लगाने के बाद में रसी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से और फिर आगे की रसी चलाएंगे तब सरवात से एक रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे फिर तीन पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे और यहां पर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे फिर पांच रसी दबाकर पांच रसी उठाएंगे और एक रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे यहां पर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे फिर एक रसी दबाकर इस तरीके से और रसी को दूसरे साइड में खीच लेंगे इस प्रकार से फिर इस सेड़ी जो गुंडी है इसको भी हम लगा लेंगे इस प्रकार से और इसको लगाने के बाद में यह ज़र रसी है इसको भी हम दूसरे साइड में खीच लेंगे अब हम धर्वास से तीन रसी उठाएंगे, फिर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे, फिर यहां पे तीन रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे, फिर यहां पे तीन रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे, फिर तीन रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे, यहां पे आण्र दबाकर फ्री तीन तीन दबाकर और यहां पर तीन तीन दबाकर लस्ट की यह गंडी गोंडी और यह प्रकार से लगार लेंगे इस्थी को लगाई या वाद में यह जो रससी को पास में छिपकाएंगे इस परकार से 25 पर ऩाइंगे फिर 14 टा कर तीन दाएंगे फिर 25 लेख़ों GP दबाएंगे फिर तीन रसी उठाकर तीन रसी दबाएंगे फिर यहां पर तीन रसी उठाकर तीन रसी दबाएंगे फिर तीन रसी उठाकर तीन रसी दबाएंगे फिर तीन रसी उठाकर तीन रसी दबाएंगे फिर यहां पर तीन रसी उठाकर तीन रसी दबाएंगे फिर य लगा लेंगे इस तरीके से इसको लगाने के बाद में अब यह जो रसी है इसको हम दूसरी सेटी खीच लेंगे और बाद में यह जो दूसरी सेटी जो कुंडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से इस तरीके से लगाने के बाद ये जो रसी है इसको इमपास में छिपकाएंगे और अब सर्वाद से एक रसी उठाकर सुरी सर्वाद से तीन रसी उठाकर पांच रसी दबाएंगे फिर पांच रसी उठाकर नो रसी दबाएंगे फिर तीन रसी उठाकर तीन रसी दबाएंगे फिर यहां पर पांच रसी उठाकर तीन रसी दबाएंगे फिर तीन रसी उठाकर पांच रसी दबाएंगे फिर यहां पर तीन रसी उठाकर दो रसी दबाएंगे और पांच रशी उठाकर चार रशी दबाएंगे फिर तीन रशी उठाकर पांच रशी दबाएंगे फिर तीन रशी उठाकर एक रशी दबाएंगे फिर तीन रशी उठाकर तीन रशी दबाएंगे और फिर यह जो दूसरी सैटी जो गुंडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से अब इसको लगाने के बाद में यह जो रसी है इसको हम पास में चिपकाएंगे और फिर आगे की रसी चलाएंगे तब सुर्वात से एक रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे यहाँ पर तीन रसी उठाएंगे फिर तीन रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे फिर एक रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे फिर यहाँ पर साथ रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे फिर यहां पर तीन रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे और यहां पर एक रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे अब यहां पर एक रसी दबा कर पांच रसी उठाएंगे इस प्रकार से फिर पांच रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे एक रसी दबा कर पांच रसी उठाएंगे फिर पांच रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे फिर पांच रसी दबा कर पांच रसी उठाएंगे फिर तीन रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे फिर दो रसी दबा कर यह जो गुंडी है इसको में इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से इसको लगाने को आद में अब हम इस रसी को दूसरे साइट में खीच लेंगे इस प्रकार से और फिर यह जो रसी गुंडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे अब हम इस रसी को पास में चिपकाएंगे और अब सर्वा से दो रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे उसके बाद एक रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे फिर यहां पर तीन रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे यहां पर पांच रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे फिर यहां पर तीन रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे फिर एक रसी दबाकर नयक्स की शुरुदात करके तीन रसी उठाएंगे फिर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे फिर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे यहां पर एक रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे और यह जो दूसरी शाट की जो गुंडी है इसको भी हमें सप्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से इसको लगाने के बाद में अब हम इसको पास में चिपकाएंगे और आगे की रसी चलाएंगे अब सुरुआत से तीन रसी दबा कर पांच रसी उठाएंगे फिर पांच रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे फिर यहां पर पांच रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे पांच रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे फिर एक रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे और लास्ट की तीन रसी दबा कर यह जो गुंडी है सोरी एक रसी उठाकर यह जो गुंडी है वह इसको लगा लेंगे इस प्रकार से तो इस गुंडी को लगाने के बाद में अब हम इसको थोड़ा tight कर देंगे और रसी को दूसरे सैट में खीच लेंगे फिर इस सैट की जो गुणडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से इसको लगाने के बाद में अब हम इसको पास में जिपकाएंगे इस प्रकार से अब हम सरवात से चार रशी दबाकर तीन रशी उठाएंगे फिर तीन रशी दबाकर एक रशी उठाएंगे फिर तीन रशी दबाकर तीन रशी उठाएंगे यहां पर पांच रशी दबाकर तीन रशी उठाएंगे फिर यहां पर तीन रशी दबाकर तीन रशी उठाएंगे एक रशी उठाएंगे, और बाद में य tweeën दबाकर तीन रशी उठाएंगे, पिर आप देख सकते हैं जी जी है, इस प्रकार से हम घुमाया आए यहां पे, फिर यहां पे पांच रशी दबाकर तीन रशी उठाएंगे, फिर तीन रसी दबाकर पांच रसी उठाएंगे फिर यहां पर पी तीन रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे फिर यहां पर पांच रसी दबाकर पांच रसी उठाएंगे फिर यहां पर तीन रसी दबाकर दो रसी उठाकर यह जो कुंडी यह इसको में इस प्रकार से लगा ल और ने मिवीड़े वह पूलाइंगे अब इस रसी को हम ठोड़ा ओर टाइट कर देंगे और आप इसको हम पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से कि अब शरौञाथ से कुकुघ में पांच रसी दबाएंगे और बाद में तीन रसी उठाएंगे फिर यहां पर पांच रसी दबाकर पांच रसी उठाएंगे फिर यहां पर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे और यहां पर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे फिर यहां पर तीन रसी दबाकर एक रसी उठाएंगे और फिर तीन रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे यहां पर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे फिर यहां पर तीन रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे फिर चार रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे फिर यहां पे 5 रसी दबा कर 3 रसी उठाएंगे फिर यहां पे भी 3 रसी दबा कर 3 रसी उठाएंगे यह जो गुंडी है इसको मैं इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से इसको लगाने के बाद में अब हम इसको थोड़ा टाइट कर देंगे इस प्रकार से और फिर यह जो रसी इसको में दूसरी साथ खींच कर यह जो दूसरी साथ की जो गुंड़ी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से इसको लगाने एक बाद में इस रसी को में पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से और फिर यह जो आगे रसी उचलाएंगे अब एक रसी उठाकर पांच रसी दबाएंगे फिर तीन रसी उठाकर तीन रसी दबाएंगे फिर तीन रसी उठाकर एक रसी दबाएंगे फिर यहां पर तीन रसी उठाकर पांच रसी दबाएंगे फिर यहां पर तीन रसी उटाकर तीन रसी दबाएंगे और यहां पर तीन रसी उटाकर तीन रसी दबाएंगे फिर तीन रसी उटाकर तीन रसी दबाएंगे अब यहां पर तीन रसी उटाकर तीन रसी दबाएंगे फिर तीन रसी उटाकर तीन रसी उटाकर तीन रसी और अब यह जो रसी इसको दूसरी रसी में खीच गर इस साइड यह जो गुंडी ए इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से और अब हम इस रशी को पास में चिपगाएंगे इस तरीके से फिर सरवा से दो रशी उठाकर पांच रशी दबाएंगे तीन रशी उठाकर एक रशी दबाएंगे फिर तीन रशी उठाकर तीन रशी दबाएंगे फिर यहां पे तीन रशी उठाकर पांच रशी दबाएंगे फिर य एक रstars दबाएंगे फिर यहां पर 3 रसी उटाकर प्शोटाकर जो गुंडी है इसको फ्रक्रसे लगा लेंगे इस तरीके से इसको लगाने के बाद में अब हम इस रसी को थोड़ा टाइट कर देंगे और बाद में यह जो रसी इसको दूसरी साइट में खींच कर इस साइट की जो गुंडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से इसको लगाने के बाद में अब हम इस रसी को पास में चिपकाएंगे तो आप finally देख सकते हैं हमारा जो G है वो पूरा हो चुका है इस प्रकार से आप देखिए जो G है वो पूरा हो गया है देख लिजिएगा यह G बनकर त्यार हो गया है तो अगर आपको यह G बनाना समझ में आ गया है तो इस वीडियो को लाइक करें चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को और पर सेलेक्ट कर दें और अगर आपके मन में कोई स्वाल है तो कमेंट बोक्स में कमेंट जरूर करें धन्यवार